तो अभी इस इंट्रिव्यू में हम लोग एक दम कंप्लीट पैकेज की तरह डिसकस करेंगे कि फिर वेकिंसी आगे तो पहले रिटन के डिस्केशन कर लेंगे फिर मेडिकल कर लेंगे फिर उसके बार थोड़ा इंडियू जैसे इंस्रक्शन भी होता है महां पर कुछ इसी का यह सर मेरा स्कोर था 18 उसमें थे और 17 इंगलिश में थे 34 आटो मूबिल में थे तो वहां पर जब रनिंग होती आपकी तो सारे ऑफसर्ट होते हैं जैसे कमांडेंट भी थे और डियाइजी भी थे जो अब्सर्व कर रहे तो उपर ते और बाकी पानी वगेरा की वि एक मिनट में आपको रोखूंगा यहां पर वह इस वज़े से कि कई सारे लोगों को कान्फूजन हो सकता है कि यह जो प्रॉसेस हैरा सेलेक्शन का यह एडवर्टीजमेंट में मेंचन नहीं है कि आपको दोड़ाया जाएगा आपका इंट्व्यू कराया जाएगा तो साहर कुछ लोग सोचें कि यह है कि नहीं है या कुछ लोगों को मैंड में आए कि यह पहले था इस बार निखाल दिया तो पिछली बार भी यह सब चीजें मेंचन थी नहीं करवाया गया इसका कोई मार्स नहीं मिलता है जस्ट क्वालिफाइंग है कि आप कर लिए तो आगे कर दो दूसरा बंदा था था जो अंडर वेट साउस ने सुई वह सब्सक्राइब तो पता नहीं था कि क्या बोलते हैं आप उसको फिर जाके मिठाई-बिठाई कलाई हम लोगों लोगों अप्राय रखलाया और उसको इससे पानी अज़र्वार्वारी इसका दो केजी बार सिरियसली होता है मेडिकल मतलब कहने का मतलब यह है कि मेडिकल सिरियसली होगा आपके टैट्व अगर बाहर दिख रहे हैं और सब्सक्राइब यह ज्यादा अच्छा आइडिया है कि आप रिमूव करवा के जाएए अगर कहीं अंदर है तो चले गाए इसा सोल्डर रूडर पर बनवा रखा है माली जै किसी मह्मुक के नाम का नहीं करवा सकते साधी तूट जाएगी तो नापी यह बाकि बहा है तो मैं तो यह कहूंगा सर इनकेस अगर है अंदर भी बॉड़ी के तो उसको भी निकलवाई लो क्योंकि पता नहीं सर वरोसा नहीं है आप वहां पहुंचने के बाद फिर गर जाओगे तो फिर अच्छा नहीं लगेगा मेरे साथ बंदा था सर वो दस में से चार जवाब दे पा रहा था और छे नहीं दे पा रहा था मतलब माइल्ड था उसको और वो भी कुछ-कुछ नहीं लिया था निकाल दिया था और रिभी मैडिक बंपता चले कि बंप पहचानना है कौन सी कलने का वायर कार्ट में हो पह सब्सक्राइब के साथ तो मैं एक चीज़ और पूछने मना था भूल गया कि आप लोगो यार ट्रक में ले गए बतलब यह जीप्सी उप्सी नहीं दिए यह कुछ सब्सक्राइब करें लिए अब एक क्वेश्चन मेरा मता है लास्ट में पर आप से दो क्वेश्चन रहेगा एक क्वेश्चन तो यह कि आप काफी स्मार्ट दिख रहे तो शाधियोदी कर लिया आपने या फिर अभी मतलब बैचलर हो इस होप है मालो कोई देख रहा हो तो मैं मैं सोच रहा हो कि एक मैट्रीमोनिय भी खोलनों ऐसे इंट्रिव्यू लेता रहूंगा तो कह दुगा कि भाई आप में खाली है बंदा तो आप देख लोगर पसंद आ है बात्चीज भी होगे इतनी तो यह भी पता चल गया कि नोनेज कितना है दिवहार भी थोड़ा पता चली जाता है है कि नहीं तो यहां से ज़्यादा इवल्यूशन होगा न मेरे बोडी से कहीं भी बता रहे हैं कि मेरा पहले से कोई है नहीं तो इसको पूरा है कि आप कॉंटेक्ट कर सकते हो आप सभी का एक बार फिचे स्वागत है और आपके साथ ही हमारे जो आज के गेस्ट है मेहमान है जो भी कह लिजिए सौरब सिंग्जी है अभी रिशेंट्ली इनका सेलेक्शन हो रहा है बिएस सब के साई पोस्क में फिर से उसकी वेकेंसी आ चुकिए तो बहुत सही टाइ तो अब नाम तो आपने बता ही एंट्रूस तो अगर मैं अपने अपने स्टडी बैग्राउंड की बात करूं तो सर अप्रिटिद माइब बीटेक इन 2016. उसके बाद अटो मोबी इंजिनिंग से बीटेक किया उसके बाद सर कॉलेज से प्लेस दूआ महिंद्रा माइंद्रा उसके लिए प्रिपेर किया मीनवाइल इस डूरेशन में मैंने एक्जाम क्लियर किये उसके बाद एट टाइमस एसे बी गया आट वार उसके बाद अनफॉटूनेटली कहीं कॉन्फरेंस आओ कहीं स्क्रीन आओ यह सब चलता रहा था उसके बाद यूपिसी सी एपीफ एसी टूटाओजन नाइटीन में मैं रह गया था लास्में लास्ट रजल्स में उसके बाद सर यह वेकैंसी आई तो मुझे लगा कि यह बहुत अच्छी चीज है और इसमें मुझे अपनी स्ट्रीम आटो मब इंजिनिंग से रिलेटेट काम करने का मौका मेलेगा डिफेंस एस आपको लड़के चाहिए ना मतलब आपकी भी मूचें आपके जो फीजिक है ओब दिएसमेंदगे चलता है कभी कभी सब्सक्राइब होजाते हैं पेनी पर दिश्षामम जाता है इंज ऐसे कि हमारे हैं पहने बात हो रही ती कि अभी आपा करी रहे हैं तो निकल सकता है तो अब एक लेवल एचीव हो जुका है और जिलोगों पाड़िया नहीं है हम थोड़ा सा पताते चलते हैं ताकि वह इन प्रस्पेक्ट्टिव को भी समझते चलेंगे साथ में कि लास्ट आइम देविन का सेलेक्शन हुआ तो सबकों पर डिख लएंग है याभी विनुक्षा नहीं आपकी पर मैंति इसे तो सबकां सेम आप। तो ऐसा कि आप लोगों कुछ ट्रेनिंग के लिए बताएं कि ज्वाइन के बाद प्रेनिंग स्टार्ट होगी या कुछ ऐसा बताया है परी शेडियू कुछ है या फिर सर वहीं बताएंगे अभी सर सबको अपना अपना स्टेशन हेड़कॉर्टर दिया है जैसे अच्छी को गुजरात दिया है किसी को कुपवारा किया है मेगाले नौर्ट इस्ट भी जा रहे हैं कुछ लोग हैं सर तो उसके बाद सर वहां जोएं के बाद फिर यह जो बेसिक ट्रेनिंग है वह होग जो बेसिक ट्रेनिंग है सर वो टेकन पर गॉलियर में ही होगा जहां अच्छ ट्रेनिंग अकेडमी हैं लोग ओके मतलब यह होगा ठीक है तो एक मतलब बेसिक आइडिया मैं दे रहा था कि पिछरी बार लास्ट है इलेवन वेकेंसी थी इस बार फाइव वेकेंसी है कुछ बाकि दो तीन वेकेंसी और भी हैं उसमें भी मेकेनिकल और अटमोबाल इलेजिवाज तो तो अभी इस इंट्रिव्यू में हम लोग एकतम कंप्लीट पैकेज की तरह डिसकस करेंगे कि वेकेंसी आगे तो पहले रिटन के डिसक्शन कर लेंगे फिर मेडिकल कर लेंगे फि कि जब ये वेकेंसी आई आपने फॉर्म कर दे तो फिर प्रिप्रेशन के लिए कैसे प्लान किया आपने कि क्या-क्या पढ़ना है कहां से पढ़ना है चुकि इसका जो सिलेबस भी होता है थोड़ा आपका मॉबाईल होता है थोड़ा एक इंजन होता है इस टाइक का सिलेबस नहीं है और जो है वो कुछ जो हमें नॉट रिक्वाइड है वो भी उसमें इंक्लूड है जो सिलेबस में इंक्लूड नहीं है तो मैं भी सर ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर देख रहा था तो वी गनेशन करके एक बुक की सर वो मैंने ओडर थी ऑटो मोब लेकिन सर उसमें क्या था कि कुछ टॉपिक्स जो इस से इस लेबस से मैच कर रहे थे कुछ नहीं कर रहे थे उसके बाद सर मैं मनु अकैडमी यूट्यूब पर डाला आपका लेक्चर आया उसके बाद वो देखा फिर आपसे मेरी टेलीग्राम पर बात तो यूसी रहे थे नोट तर एक भरीके से मतलब रापार माने लीजी आप उनको उसमें सब कुछ था जो मुझे पर्टिकुलर्ली रिक्वाइट था इस एक्जाम की पिर उसके बाद सर वो नोट पड़े पिर सर 4th of September को इसका एक्जाम पंड़क्ट गए था ऑफ-लाइन मोड में एक् सब्सक्राइब कर लेंगे बच्चे तो उनको इसके बाद सब्सक्राइब करेंगे बच्चे तो पॉलात हो लेंगे इस सेलेक्शन वारा तो बाद में है मेरा स्कोर साथर 69 अगर हम सोच के चले तो कॉल आएगी आपको सब्सक्राइब करें तो थोड़ा सब्सक्राइब करने की कोसिस करें तो थोड़ा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें अगर आप सेवेंटी क्रॉस कर लेते हो कैसे भी तो फिर एक शोर्शाट हो जाता है कि अगर आप सब्सक्राइब करें तो जो टेकनिकल क्वेश्चन थे उनका लेवल कैसा था जैसे आपने पढ़ा है कुछ नोट्स पढ़े आपने मनु एकेडमी पे अपको पता कैसे चला था अशे सब्सक्राइब तो अब अब जो आपका ही मतलब ज्यादा यूट्यूब पर जिसको मैं काऊंगा और बाकी जो कोचिंग अड़ियंस नहीं है मतलब उनका वो मैटेरिल जैसे आपका वो जो कोर्स है तर फाइवार्स वा कुछ जो कोर्स है 17 आवर्स वो पूरा कवर कर लेता है तर अब और उसके साथ तो वो जो कलबरेशन है ना सर आपका वो बहुत कमाल है और अगर मैं कुश्चन की बात करूं तो सर फ्यूल इंजेक्टर से कुश्चन था और टॉक से कुश्चन था अच्छा इसमें निमेरिकल नहीं थे सर यही मैं कुछना चाहाँ कि ग्रीफ आईडिया अगर मैं करना है और जो पर चुश्चन थे जैसे कि एबी सी सही है इस टाइब के भी विप्वेश्चन थे या केवल वण और उप्ष्ण वाले पुश्चन थे तो यह आप मतलब और जो अपनामेंटल था वो कैसा था मतलब हम यह कह सकते हैं कि में यह लेबल था टॉप ल पुछी कुश्चन स्थे वाकि एजी टू मॉडरेटी को माना हूं कुछ पुश्चन तो रहते हैं हर एक्जाम में रहते हैं कुछ ऐसे पुश्चन स्रहते हैं जैसे जनर नॉलेज़ का एक कुश्चन था सर की लाज़ेस्ट प्रडूशर और फिश्च अब वो ड़ना सर इ पूछ लो बीस नमर का जी के असी लब इस इतना जागा है तो पुछ भी टाइप कर दिया और कॉपीपेस कर दो बस क्वेस्चन बनी जाएगा तो आप क्या रिकमेंट करेंगे ती जी के में अगर आप पढ़ना हो तो जैसे आपने क्या फॉलो किया था और दूसरों लोग जो पीचे से की थी बैक्राउंड था मेरा जो यूपीची का वह बहुत सर हल्फुल रहा मेरे लिए तो फिर तो आपको जीके का ज्यादा अच्छा आडिया होगा मैं यह बस पूछना चाहरा हूं कि अगर कोई बच्चा स्टार्ट करना चाहता है तो चुकि जीके इतना ब्रॉडर है अब बीस क्वेश्चन ही आने है तो कोई एक आप टॉपिक आप रिकमेंट करोगी कि यह क्वेश्चन आजा असानी से कर लोगे या पिश्क्राइब करेंट अफेर और अफेर साइंस हैंटेक अब तो प्रिकमेंट करना चाहते होगे जिससे कुछ फुछ पूश्चन हो जाए असानी से तो यह पूश्चन होगे वहां पर करने हैं लोकेशन के हिसाब से हाँ आप आप लाइक दुरंद लाइन किसका है मैंहेटेन लाइन किसका है तो वह बॉर्ट तो मुझे लग रहा कि आपने पेपर ही लिक कर दिया एक वे आएंगे या इसमेंस मुझे भी असा लग़ा है ज कि लोकेशन ऐसी है जो आपकी तो सायद क्वेश्चन पूछें ठीक बात और कुछ वाइल लाइफ पैंचुरी सर्थ करेंट अपेर से लगता है कि वह लिंक कर देता है कि कुछ करेंट अपेर में किसी चीज की बात हो रही है तो वह ना पूचके उसके रिलेटेटेट इस् इसमें यह मूड बेड़ेंड करता है सर या तो स्टेटिक के साथ जोड़ देंगे उसको या तो फिर सिरा स्टेट फॉरवार्ड तूच लेंगे इंग्लिस में ऐसे क्या रिक्मेंडेशन होंगे आपके इंग्लिस में बहुत अच्छा स्कूर किया आपने जानते ही हैं जानते हैं कोई न्यू कमर आ तो उसको तो पढ़ी लोग बात करें सर अगर इंग्लिश की तो उसमें एंटोनिम्स आए थे तीन से नोनिम से तीम और जंब सेंटेंस से रेक्टिफाय करने वहां एर्र एक अंसीं पैसे साथर तीन चारी कुशन थे उसमें ज्यादा नहीं थे और एक सर जो एरर इन स्पैलिंग मिस्टेक वाला जो कुश्चन साते हैं इंग्लिश में कहूंगा सर की इजी टू मॉडरेटी इंग्लिश को ज्यादा मतलब इसलिए इंग्लिश की क्या देगा वो लेकिन इंग्लिश में पिरिक्ट कर सकते हैं पहले कि अब किसी को पता ही नहीं कि इसका उनके लिए तो ऐसा है ऐसा होगा खेर कोई बात नहीं एक ब्रीफ आडिया होगे कि क्या पढ़ना चाहिए अच्छा आप अपने बारें बदा तो लोग जानना चाहते हैं कि क्या पढ़ाई पर शिक्रूर रहता था अपका पहले तो आप तो आप से आप इस साइड आए तो कितने घंटे पढ़ने का प्लान किया कि इतने में हमारा हो जाएगा जादा नहीं है अगर कंसिस्टेंसी से चार से पांच गंटे पढ़ाई किया जाए तो हो जाएगा सारा कवर हो जाएगा लेकिन कंसिस्टेंसी दखी वह तो रखना ही बड़ेगा आप लोगों कैप कितना था मतलब कितना पढ़ने को मिला आप जब फीलग हुआ उसके बाद एक्जाम पे हुआ राउट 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 उसके बाद जुलाई अगस्त दो महिना मिला चार सिप्टेंबर को एक्ज सब्सक्राइब करें तो आप जो ट्रेनिंग यह जो नई वेकिंसी आई हैं यह ट्रेनिंग हमारे साथ ही करें यह भी प्रॉबबिलिटी है सब कराते हैं तो कौश काटिए हो जाएगी यह यहां यह एक प्रॉबबिलिटी है और यह लोग को बहुत जल्ली करा हैं जो होगा वह बहुत जल्ली होगा ठीक बात थोड़ा सा आप चलिए इनिजिन का तो आइडिया लगया तो जो पढ़ने वाले होंगे तो पढ़ीए लगाएंगे फिर उसके बाद आ और मेडिकल की तो यह बड़ा होता है कि हम जा रहे हैं जैसे आप मुझे बता भी रहते कि किसी को टैट्व के लिए रिजक किया था तो किसी को फीजिकल में भी रिजक किया होगा आप बता रहते कापी सारे लोगों को रिजक किया फीजिकल में मेडिकल में तो थोड़ा सा ज कि आप लोगो ने रिप भुड किया तो क्या होता यो घ्किल में को है सब्सक्राइब इस सिर्ट बढ़ तो ने किसी को भी निकाला था यासे किसी का चेस्ट कम भी था सर तो उसेघ मरवा के और इस में फुलाव मुझनलब तो आप कम से कम दो महीने रनिंग की तब आप आप आपाएंगे क्योंकि रनिंग में का हुआ लिटल बिट तोड़ा सा है रिस्की आप सें डाउंस हो सकते हैं उसमें क्योंकि 2200 मीटर है सर और वो 17 में तो उसमें आपका स्टैमिना जो है वो अच्छा होना चीजिए तो उसक बढ़ते हम बंदे जो थे सेंड वाले उनको भी दो को अलाव कर दिया था तो आगे-एक वेहिकल चलता है एक मोटर बाइक थी वह आगे-चल रही थी और रिकॉर्डिंग होती है अग्धा और हम लोगों ने रनिंग की अफिशेंट टाइम था 17 मिनिट इसने प्रैक्टिस सब्सक्राइब कर लिए मैंने कंप्लीट कर ली ती बारा मिनिट फंदरा सेकंड बाकि सबने ही लगब फंदरा मिनिट के बाद तो कोई नहीं आया बाकि अच्छे थे बंदे सारे तो वहां पर जब रनिंग होती आपकी तो सारे ऑफसर उते हैं जैसे कमांडेंट भी थे औ और बाकि पानी वगएरा की विवस्ता बहुत अच्छी होती है जगह जगह पर कॉंस्टेबल्स खड़े होते हैं जो आपको मोटिवेट भी करते हैं और पानी भी देते हैं और जैसे किसी के चोट वगएरा थी पहले से रनिंग के दौरान तो उसके लिए डाइकलोफनेक् जो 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 क्वालिफाई थे उन्हों को डॉक्यमेंटेशन हुआ और सबसे इंपोर्टन चीज जो वहां पर ज्यादा प्रॉब्लम पेस हो रही थी बच्छों को कि जैसे कि अगर कोई कैटेगरी का बंदा है पर्टिकुलरी ओबीसी का बंदा है तो स्टेट का सर्टिफिक एक मिनट में आपको इंट्रीव कराया जाएगा तो साथ कुछ लोग सोचें कि यह है की नहीं है या कुछ लोगों को माइंड में यह आए कि यह पहले थाइस बार निखाल दिया तो इसली बार भी यह सब चीजें मेंचेंट थी नहीं करवाया गया इसका कोई मार्स नहीं मिलता है जस्क्वालिफ आपका मारके कहते में दोड़ जाओ दोड़ जाओ फिर भी आपना दोलो तो अलग बात है तो यह वह का रहा था जगह नहीं बताया आप यह मैंने पूछा भी नहीं है इस फिजिकल कहां पर होता है यह मेरा हुआ था भी आप शावला सर बीस चावला कैम में हुआ था मेरा अच्छा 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 कोई बंदा जोदपूर थे हैं तो सब्सक्राइब कर लेते हैं अच्छा फिर आपका यह हो गया फिर डीवी हो गया डीवी के बाद इंट्रिव्यू प्रॉसेस इंट्रिव्यूं में जर्नल और कोशन से कैसे करोगे यह आर को कि आपका मतलब कालिए टर में कोई प्रॉबलम आया तो आप कैसे करोगे गए जर्ल कूशन सर नि कि मैं स्टार्ट पूछा चाहूंगा जैसे कि सबसे पूचा था अच्छा उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन भी देते हैं कि आपको यह नहीं बताना या जगह नहीं बताने कहां से आए ओकी या फिर अपने मर्जी से कुछ भी बोलो आप नहीं सर अपनी मर्जी से हम लोग अने से कुछ विए ऐसा कोई रस्ट्रिक्शन नहीं था कि आप यह नहीं बता तो यहां पैसा कुछ था भी पार्शल्टी के अगर मैं बात करूं सर तो पार्शल्टी जीरो थी क्योंकि हमारे साथ पूरे टाइम जो है वो बीसे विजिलेंस रहा है कि इसले कराओं कि कही सारे इंट्र्विवी में ऐसा खौलो कि आपको नाम नहीं बनाना है ताकि नाम से कास्ट या रिलीजन इस सब चीज़ें निकलती हैं तो फिर इंट्वी पैडल में कुछ लोग में भी कुछ एक्जाम में रिस्रिक्शन होते हैं तो यहां पैसा कुछ रिस्रिक्शन नहीं है विर्फुल आप कैसे विए एक बेसिक इंट्रो आपको तयार करके जाना है अगर इंट्रिवी में अगर इंट्रिवी नॉन टेक्निकल थे जाना नॉन टेक्निकल भी था। उन्हों ने यह बी पूछा था कि कहा पूस्टेड है और फादर के मतलब और कौन है फैमिली में इस तरीके के कुछिंट मुझसे पूछे गई थे जी हमारी बात हुरे दिन आपने गा था कि SSB आपका था तो आपने बिश्याद बताया था उससे भी कुछिंट पूछ आथा इसके बार बार था सब्सक्राइब भी किया था इंट्रीव और ट्रेटैस्ट को डूर्ट जो है उन्हें जो है कि एक साथ ही आया था तो उन्होंने एक लोज ने किया था कि पंडे को इंटरिवु में डिस्वालिफाइ किया है या गया अच्छा उसमें तीन बन्दे इस पूप कि ट्रेटेस्ट में जैसे सर इंट्रिव्यू के बाद हम पहुंचे तो वहाँ पर जिप्सी खड़ी थी और कुछ जिप्सी के जैसे आइसी इंजिन के कुछ एक्युपमेंट्स जो है रखे हुए थे तो जैसे पिस्टन रखा हुआ था और ब्रेक ओल रखा हुआ था सर लु कि आइडनिटिफाई करने को कह रहे थे कि ये नमबर फाइफ पर जो चीज़ थी है वो किया है उसके बाद तर वो जिप्सी की तरफ ले जाते हैं डिप्टी कमांड़ेंट सर से वो जिप्सी के बढ़ एसमटी सेक्शन के ही होते है फिर वहाँ लेके गए हमें जिप्सी के कि यह क्या है कैनिस्टर है कि नुझे बोला क्या काम कैसे कर सब्सक्राइब ब्रूव का सब्सक्राइब है और इस में टूल प्र शॉने का एक्जम है और यह गंजाम होग है यह फिर यह तो इन चौट आप को आइसी इंजन तो अच्छे से पढ़के जाना है एक्जाम भी निकलवाएगा और यह ट्रेट टेस्स यह सारे निकलवाएंगे तो ट्रेट टेस्स में आपको इक प्रेटिकल जैसे नहीं होता है कि एसंब्लिंग करो या फिर इसको डिस्मेंटल करो या कुछ ऐसा नहीं करवाते हो ऐसे कुछ भी नहीं लगाना पड़ेगा जिब शीचे तो तरहीं पूछेंगे स्थिक से यह क्या है यह क्या है इसका रोल क्या है इस एरर को कैसे रेक्टिफाई करो गया आप इस तरहीं कि चीजियां आप सब पूचिए तो अराम डाउं कितने इस प्रेशन या कितने टाइम का रूट तो ट्रेट ट्रेट चलता है कि तो इंट्रीट टेस्ट चलता है कि तो इंट्रीव पैमिल में कितने लोग थे आपके कि यह रहे थे कि और ग्राउंड में था जाहां में रणिंग वहीं उन्हों है तो वहीं शुरू कर दिया तो वह एडी जी सर वहां मौझूद थे वह देख रहे थे कि आपका बॉडी लेंग्विज क्या है आपका पॉस्चर कैसा है बैठने का दावे यू स्पीक उस तो मतलब यह है कि बहुत ताम जामवानी चीज़ें नहीं यहीं चीज़ें पसंद आती हैं कि भाई चलो हो गया दौर हो गई आप चलो यहीं इंट्रिव्यू देलो यहीं पर खाना खाना यहीं पर सोजाना फिर सुबर चले जाना घर कोई बात नहीं आर्वी का डिफेंस का चीज़ें जो होती है बड़ी जबरदस्थ होती है तो अब टेस्ट हो गया आपका और इंट्रेव्यू हो गया दो चीज़ें हो गई अब इसके बाद आपनों से क्या कहा गया कि आप जाईए हम रिजल्ट बाद में देंगे या कुछ और आपको इंस्रक्शन दिये गए कि यह करना आए या फिर जब यह सारी चीजें चल रही थी तो जो उनकी थी खाना पिना अपनों का कैसे हुआ बाकी चीजें क्योंकि इसमें टाइम तो लगा ओदा आपने मौर्णी में रिपोर्ट किया था और ट्रेट टेस्ट हतम होते होते कितना टाइम हो गया था सर आठ बच गए ते रात के चांगे और एक चीज और सर जब हमने रिपोर्ट किया था तो उन्होंने हमें बोल दिया था कि आप जो है अपना इटेबल्स जो है मैं आपका फ्रूट वगएरा वह अपने साथ ले लो और तो भी मैडिसिन वगएरा मत लेना तॉड को इंप् इसक्शित वगएरा ले सकते हो यहां से आपको टेबल्स नहीं दिये जाएंगे और यहां कैंटीन मीडें अच्छ फर खाने पिनने की समान खुद लेके जाना है यह तो लेके जाना है लेकिन दौर के बाद डिया शर ने वहां पर एक लूकल वेंडर को बोल दिया था कि य आप लोगों को तो नहीं मिलता तक खतम होगा था अब अब दोक्यमेंट वैरिफिक देज अच्छा तो मतलब एक देन चलो ब्रत में निकाल दिया नोपनी के ब्रत में अब ब्रत सखर हो गया तो आपका तो हो गया ना कि एक प्रस्पेक्टिव में डिस्केशन नहीं किया यह मेडिकल कि उसी दिन मेडिकल हुआ था आप लोगों कि नहीं जर आट बज़ के लिए टेस्ट होते होते हैं उसके बाद मैडिकल के लिए सेकेंड दे बुला था आप आप बज़े रिपोर्ट करोगे यहीं से अच्छा चार्सोर रुपे पर डेक के साफ से दे देते हैं सरूर जहां मैं रुका था वो बिए से रिटाइट थे एक तो उन्होंने और थोड़ा सा मुझे बता दिया था कि कैसे कैसे करना है तो फिर दूसरे दिन सर गए हम वहां पर ही उनका हॉस्पीटल है चावला केंप में खु अपने अंडर गार्मेंट पर रहना था कड़े उतरवा दिये उन्होंने और उसके बाद सर सारा कुछ चेक हुआ मेडिकल्स में जैसे नॉक नीज हो गया वेरिकोस बेंस हो गया यह सब चेक हुआ और सर उसी दिन यह सब चैक होने के बाद आपको बेजा गया डेली में सर क पर यह जगहती जहां पर लैब था फ्राइविट लैब वहां पर हमारा यह हुआ उसके बाद सर ब्लड टैस्ट और यूरीन टैस्ट वाँ ब्लड टैस्ट रिपोर्ट ऐसर एक दिन बाद अगर सेकंडे मेडिकल वा उसमें आइशाइट टैस्ट रच पार और अगर नोष ये यह जब चेख वे सर अब आप अब यृट पॉर्ट यह चेक्ट इश्ट शेश्ट के बाद सर एंज हम लोगों को श्र दिया था मतब थीन का प्रसीज ओ गया तो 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 पूरा तीन दी कि पांस दिन की विवस्ता करके जाए कि क्योंकि मेरे साथ भी हुआ था हम लोग चौवीस बंदे थे कि अठाइस में से चौवीस रहे थे तीन ट्रे टेस्क में निकले थे और एक बंदा हमारा दॉड में बाहर हुआ है कि तीन लोगों को निकाला था प्रॉब्लम यह तीजर कि दो साउट इंडियन स्टेज उनको हिंदी नहीं आता था कि अच्छा कि क्या हुआ था है कि वह सब होने के बाद सब्सक्राइब चौवीस में से लिए भी वज्ट अब मेडिकली उन्पिट हुए थे बीज बंदे और चार बंदे से जो अच्छा अ जिसमें से कि आप भी थे आप यह अगम जब्सक्राइब किया था कि आ यात बद अब मेटेट एक सिरियस इसु है तहेंगे तो फिर आपको आपका भी मेडिकल नहीं हुआ हाँ सर वही तो चार बंदे मेडिकल इस पे टुवेते हैं उनको घर बेज दिया उसी दिन एक डॉक्मेंट देके परवाया हुंते और उस घर बेज दिया हम लोगों को बोला कि आपको दुबारा से सुबह रेपोर्ट करना है अच्छा तो सर री मेडिकल का जो अपील था वो वह रहा हम ने री मेडिकल का अपील का फॉर्म होता है वह बहाँ आपका है साइंक से शिग्डेचर की यह उसके बाद वह हम ट्रक में बैठाके लिए से पालों है उनको आर्के पुरम डैली लेके गए था आरके पुरम में पकड़ेंगे चार पाकिस्तान पकड़ेंगे लेचलो फिर उसके बाद हमें आरके पुरम लेके गए सर वहां पर बड़ा हैक्टिक हो गया था क्योंकि वहां पर बहुत सारे री मेडिकल के से कॉंस्टेबल और का पेटनस वगएरा स्ट्रेट वारे चल रहे थे सर बहुत होगा री मेडिकल तो फिर उसके बाद टैटू अगरा कर दासर बहुत लोगों का काफी काफी वेरी कोज वेंस बगएरा तो डॉक्तर ने बोल दिया था कि री मेडिकल का जब बोर्ड बैठेगा तब तक आप यह जो पॉइंट्स हैं आपके वह पॉइंट्स बता दिया थ अठेग को अच लिए दोने पी जाता है आप तो पानी भी जाता है अपको पानी अच पर एड़ा आप पानी पिखा नहीं पर आप जो तो टूर बंदा था चाहतार जो उग्सा चाहता दर शूए जो पता नहीं था कि क्या बोलते हैं आप उसको भी नहीं आती झाल ज़ृ तो फिर जाके मिठाई मिठाई कलाई हम लोगों ने प्राइट होगे रहा है तो यह जादा अच्छा आइडिया है कि आप रिमुव करवा के जाए अगर कहीं अंदर है तो चलेगा इसा सब्सक्राइब करें तो यह जाएगी तो यह जाएगी तो यह जाएगा तो यह जोड़ें कि तुम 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 क्या विद्धार के साथ होड़ो रहेंगे कि अग्याद के साथ ही सारे लोग चलते हैं तो इक टैटू से अगर कामयाभी बाहर जारी तो टैटू अट वाहें जल्री तो टैटू निकल वार एंगर ज्यादा इस लगे तो निकल वालें तो यह जब आप यूरिन टैस्ट में जाएं तो पानी ठीक तुम आप नहीं ले पानी पी के जाने तो मिन्रेल्स जो जादे कुछ निकल जाएंगे इदर उदर तो फिर से प्रावल्ब्लम होगी तो नार्मल नार्मल सुसू करें मतलों जो वाइब वाली सुसू होती है अलो वाली ना कर दें लिक्त हो सकते हैं ना कॉंसेंट्रेशन गणों हो जाएगा त तो जिम कर रहे हैं सर बंदें कि जिम में लेक्स जिम ना मारें अच्छा बाहर आ जाएंगी वेरी पोज हो जाएगा यह तीन भी था सर महां पर अच्छा निकाला था और निकाला भी था कि तुम यह जिम से जो है यह बॉडी का तुमने देखा तर दिया रनिंग करो आराम अच्छा एक चीन में कुछ दर पूछूगा साथ पिछली बात मुझे कई सारे मैसेज़े आए थे कुछ प्राइट पार्ट्स भी टेस्ट करते हैं या नहीं करते हैं अश्ग करते हैं करते हैं अच्छा अब लोगे नहीं लहां पीषट को मात फोर किसी को कोई पॉब्लम है तो उसको पहले से ट्रीटमेंट ले लेना है ताकि वहां पर इसुना वो तो पहार तो नहीं करते हैं पर ठीक है पहले साथ ज्यादा बैतर है नि तु कहां पर जादे स्टिक्ट देखते हैं कि हहां पर में चीज ओने लिए बशेएं को लिए जैखी जणता उटार रेश्ट हैं पर अरे में गाल। विस ऐड़ीकल स्टिक्षारgen जरीक सब्सक्राइब कर दिया कि ठीक निकल वा लेंगे तो वो चल गया तो ले लेते हैं कहीं कहीं पर टाइब करता सर्फ डॉक्टर तो वहां पर यह है कि डॉमा वाले डॉक्टर अगर बीजएस में नहीं अविलेबल उन्स्ट्यूरेशन के टाइम पर तो वह आपको कहीं और के लिए रेफर कर देंगे जैसे आई टीपी आपको यह वास्पिटल बेज देंगे आ जैसे वेरिकोज वेंज में एक बंदे को आई टीपी पे होस्पिटल बेजा तो वहां से डॉक्टर करेंगे कि वाकई में है या नहीं और उसको फिर वहां पर क्या होगा सर्फ पर ली जो स्पेशलिस्ट होंगे उस फील्ड के वह देखेंगे कि वेरिकोज है या नहीं मेरे साथ एक बंदा था सर वो दस में से चार जवाब दे पा रहा था चे नहीं दे पा रहा था मतलब माइल्ड था उसको और वह भी कुछ-कुछ नहीं लिया निकाल दिया था उसको और रिभी मैडिक बंपता चले कि बंप पहचानना है कोंसी कलने का वायर कार्ट में और ह मेरे निकाल था था पर दो पता चला कि पूर्म्स कौण को था साथ नंगे पटानी आप नों इस बीले की ना मिले बंप स्कॉर में है वहिल तो जा कि है क्या मालु आपको भी लगा दे वहीं लिकील के साथ है वहिले में जो इंसटॉल किया जा जाए है और भी शेस्टल की और मिलिटेंस बहिकल से उसी में लगातिया है कि फुदकुरी उडामा है अब उसमें क्या होगा गी तक जो हमारा मेडिकल ले रहे थे वो दॉक्टर साब सब कुछ चेक कर रहे अब क्या होगा कि नॉक्नीज है तो वह अपना पॉइंट जो है उसका नॉक्नीज पर बना है तो वह पर्टिकुलरी एक और्थो डॉक्टर के बास जए अगर परिवी चाहि लेकि घंगी यह यह सारे भॉफिर सारे प्रेमकर्स नीए होते हैं लॉक्षं estáspavronak करम हमारे रीव्यक्नीज जाएक कुछ उते हैं आज जाने सब्सक्राइब करते हैं दॉ मेंपकरिया के सब्सक्राइब करते हैं कि यह चल जाएगा यह नहीं कर लेंगे फिर उसके बाद उन्होंने उसे मुझे करते हैं तो ठीक है ले लो और भी बच्चे को कहते हैं कि देखो पीटा हम तो ले रहे हैं तुम भी अपने तरफ से कुसिस मत करना आएसा थी कि यह कंदूर के भी बढ़ा के आ गए तो फिर हमारे यह टॉलरेबन नहीं रहेगा यह होता है चली एक हम लोग थोड़ा थोड़ सब्सक्राइब करें तो बहुकाल की अगर हम बात करें तो बहुकाल तो ऑससर है तो जो कंदे सजे हुए हैं स्टाव से तो बहुकाल तो उनके पास है लेकिन मुझे बोला था सर ने कि आपके साफ से तो आपको इन्फिरियोरिटी नहीं लगेगी कि मैं जोए कहां आ रहा हूं और मुझे एसी होना चाहिए था मैं कैसर वो ट्रेड में काम करने का मुखा मिल रहा है तो वह तो बहुत अच्छा है तो वह ठीक है पर तुम ओर क्वालिफाई लग रहे हैं मुझे मैं का नहीं सर ऐसा कुछ भी नहीं है और इस पोस्ट के लिए भी एम वेरी हैपी टू सर्फ देनेशन इस रैंक के लिए मुझे को जिकत नहीं है और इसका है मिलेगा आपको कि सरक अब समझे दो आज बिठा दे आर अच्छा लगेगा हुए है कि साथ जो बाटी जो पैरामेलेटिव फोर्सेज है यह से आईटीबी रिक्रूट कर रही है इससे आपके साथ बाटी जितनी भी है अच्छे साथ यह सभी भी करने वाली है डारेक्ट एससे पहले तो डिसी रिक्रूट करती थी डारेक्ट ली दोजाब दस या नौ में जिन से मेरी बात हो रही थी वह भी आईटी बीपी में है डीसी पोस्ट पे उनके टाइम पर साय अब बहुत सारे ऐसे वेटनरी में अभी रेकंशी जाएंगी वो लोग शीरे जोए एसी बना रहे हैं अभी अभी रिसेंट्ली इसमें आई टीपी में आरक हीं सर वो बीची बना रहे हैं तो अब दी क्या है पाउज तोड़ी उस तरफ जा रही है सब्स्पेशिलिटी की लिए तो पड़ेगी तो कम पड़ेगी और वह मतलब ट्रेनिंग के बाद जादे अच्छे एक्सपरियेंस लोगे वो जादे अच्छे सब्ड़ करें विल्टृट करें बात पाएंगे एक जनरल बंदे के कमपेरिजन में एक इंगिनियर तो थोड़ा अच्छा इसाब करेगा अच्छा नौलेज रहेगा उसके पास और सर ये इसका जो मोड है ना इनकी मतलब ट्रेड टेस्ट भी है तो इन लोगों को एक्पिरियंस प्रदे भी मिल जाते हैं जो पहले से काम किये हुए है तो इस तरीके से चल रहा है सर मामना अच्छा वो जो आपके बैग्डाउन के थे या फिर वो जनरल बैग्डाउन के थे जो बाखिए चीज़े कर रहे थी सर वो तो यूपी अच्छा अच्छा है जैसे टेक्निकल चीज़े पूछ रहे थे या फिर आपके जो इंट्यूव्य में सर बैठे हुए थे वह भी इंदिनी का टेक्निकल क्वेश्चन तो एक होता है कि आदमी कितना पॉल्मिडेंट है ऐसे क्वेश्चन करने में और फिर क्वेश्चन करना ही नहीं है सामने वारा एंसर दे रहा हो कितना दिक देखा तो उसके उपर डिपेंड करता है न कि एंसर कैसे देगा तो ऐसा आदी वीचे कि इसका अच्छा है या फिर पहने वाले अच्छा है या फिर लोग फिर इंजिनियस बना देते अच्छा मतलब वह सारे यूपी अपले लेकिन वह उनको नौलेज थी इसके बारे में इसका मतलब यह था कि वह साहई एसम्टी में के थे अच्छा वह जनल डूटी वां चलिए तो अब परांदराम हमने सारा चीज डिसकेशन करे लिए है अब एक वेस्टन मेरा होता है लास्ट में पर आप से दो प्वेस्टन रहेगा एक वेस्टन तो यह कि आप काफी स्मार्ट दिख रहे तो शादियोदी कर लिए आपने या अब कह दूना कि भाई आप में खाली है बंदा तो आप देख लोगर पसंद आए बात्चीज भी हो गए इतनी तो यह भी पता चल गया कि नॉनेज कि इतना है दिवहार भी थोड़ा पता चली जाता है है कि नहीं तो यहां से ज्यादा इवल्यूशन होगा ना खेर यह तो पूरा है कि आप कॉंटेक्ट कर सकते हो एक वैं कि अगर अपने एक्सपरियेंस के हिसाब से कुछ सजेशन देना चाहते हो ऐसे बच्चों के लिए जिनके पास सायर का एक्सपरियेंस में है इक दम फ्रेस हैं और स्टार्ट करना चाहते है या अप्रिपेशन करें तो किस स्टार्ट करना चाहिए अगर बिल्कुल फ्रेशर है तो जो लोग प्रिपेशन कर रहे हैं ना उन लोग का मैंड कैसे होता है कि वो आइडिया देना नहीं चाहते हैं उनको पहले से पता है वो आपने में घिस्टे पीटे रहते हैं ठीक है और सब्सक्राइब करना चाहिए तो अगर मतलब रिक्वाइर्मेंट है ना बद देखो जैसे मुझे थी सर मैंने यूट्यूब पर डाला उसके सब्सक्राइब करना चाहिए तो अगर बात करूं फ्रेशर की बिल्कुल फ्रेशर बंद अगर तैयारी कर रहा है तो यह है सर की लूशंट जो मैंने बताया जीके के लिए अभी इतने टाइम में एक्जाम ऐसा है सर जल्दी होने वाला है यह बात तो इतना टाइम सब्सक्राइब करने तो मैं काऊंगा कि आपके जो नोट है जिनका वो 17 गंटे वाला लेक्टर जो पढ़ा हुआ है वो उसको नोट को पहले खुद पढ़ ले फिर उसके बाद एक बार वीडियो देख लें पूरा एक महीना लगेगा लगवा उसको अगर कंसिस्टेंट तरीके से देखा जाएगा तो उसको देखें और अगर जैसे जॉइन करते हैं आप से पढ़ते भी हैं तो भी वह मतलब मोटन इनफ है अगर हम बुक्स के चकर में पढ़ गए ना जैसे मैं वी गनेशन मैंने बुक औ कर रहा है तो फिर उसको पढ़ने से मैं नहीं समझता कि कोई है वालों के कोई इज्जत नहीं है वाई बस डॉक्टर लेते हैं मतलब खुदी मनीवन खुश रहते हैं अभी इससे जावत कुछ नहीं है बड़ी खराब आला थे मैं बेश्ट ही नहीं कर रहा हूं पर जो रिसर्च का लेबल है जिस तरीके से पिए जी निगरी दे रहे हैं पॉलेज वाले इतम पकड़ाई दे रहेंगे बटा यह लो किस है मैं क्वेश्चन पर लेता हूं आपसे अब एक लास्ट टॉपिक और रह गया है कि जो प्रोसेस होता है कि मानिजे सब कुछ खतम हो गया तो इंतजार की इतना लंबा होता है क्योंकि जब हम सब कुछ दे के आते हैं तो एकदम दिल में धड़कन बनी रहती है यार कि दे जार के पाद रिजन रहां जाता है अब क्या प्रोसेस करते हैं या फिर अप्लोड हो जाती होगी पर जो क्या होता है कि हम लोगों का 1670 नौवंबर को जो लोग टोने से हो गए थे हम लोग लोग ट्वेट से तो हम लोग 24 नौवंबर को हम लोग उसलिए रोगे थे फिट जंदे जो उनको निकाल किसा अलग अलग पॉइंट में तो ट्विट्नेस सर्टिफिकेट अपना लेकर आ गया था जिसको डियाईजी में हमने साइन किये तो उसके बाद सर हमारा जो रिजल्ट आया हूँ सिक्स्ट ऑफ जैन को आया मैं डेली जो है वैसाइड चेक करता र अब किसको बताया आप ने सबसे पहले हैं सबसे पहले मम्मी बापा को बताया दूसरी रूम में थे वह जाके गया वहां बताया पिर इसका कोई में नी किया आपका रिजल्ट आ चुका है बस अफ्लोड कर दिया शाइट पे पेकंड डे सर मेरे पास फोन आया था बी एस थे कोई सब इंस्पेक्टर थे उन्हों ने फोन किया था कि आप कॉंग्रेशिलेशन ते वह बिन सब्सेटेड पूर रैंक अफ दिस इंगिनियर और उसके बाद बाकी फ़र दिटेल सापको बता दी जाएगी आएगी आपको सब्सक्राइब तो यूनियन कैबिनियर शेखावत जल्चक्की मंतरी आबी वह आएगे थे वहां पे और सब्सक्राइब और कमिशनर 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 में आएगे जो इंकम टेक्स कमिशनर है अभी जैपूर में और मोदी जी भी आएथे ऑनलाइन वच्वादी अच्छा तो सब लोग ने मिलके बताया कि वहाई हमने इतने जॉब दे दी हैं मतलब उन लोग आने का पत्वत ही हो सब्सक्राइब अच्छी कंपनी है अगर प्राइबेट सेक्टर में डिसकस किया जाए तो मतलब क्या तकलीफ हो गई में जोड़ना पड़ा या फिर क्या सोच के अब नहीं में जॉब में मन नहीं लग रहा है इसमें क्या मंगाना है क्या नहीं मंगाना है कितना मंगाना है पर सर एक यह भी फैक्टर था कि मैं बहुत टाइम से डिफेंस अस्पिरेंट था सरा एंडिया उसके बाद कीडिया के लिए प्रिपेर किया सर कीडिया के बहुत आट अट अट अटम्ट के लिए अटम्ट के लिए अटम्ट के लिए कर रहा था और इस पार भी दिया है मैंने एक्जाम जिसका रदल डवेटेट है अच्छी बार भी एक्जाम क्लियर किया था लेकिन अटम्ट क्लियर नहीं वह पता था तो मुझे पता था कि जॉब के साथ पढ़ाई जो है काफी तफ हो मतलब टाइम बिल जाताया च्वप तो पढ़ने पढ़ेंगे आप चाहीए पढ़ना पड़ेगा यहां गंटे का टाइम टेबल है और अथरा मिनेट पढ़ा नहीं जा रहा है तब तो है सर कंप्पटीशन तो बहुत तब कर ले हमारे तरफ से तो दुआएं ही है दुआएं दे सकते हैं तो दुआएं डिसकส किया जाएगा जाएगा तो मेनी मेनी कॉवासिन लिए अगवाटि से और भिसी के लिए दो इची जरूरी होती है दो इचीज़ इंप्ट्रेइट लाइव में एक तो होता है कि आदम का करियर से थो्जा एक लाइव पार्टर बढ़िया निंग तो मैफ पार्टर का व से अप्रणाम कहना कि यह हैं वाकिग्ष स्थायर करने लिश्ट चना प्रस्थ तैंक्त तेंगी तो कि अ कि आप कि